प्यारे बच्चों नमस्कार, आज की ऑनलाइन क्लास में आपका स्वागत है। प्यारे बच्चों, आज हम कक्षा नौ विषय गणित SAT-2 आज जो आपका हुआ था उसको हल करने वाले हैं। तो जो बच्चे चैनल पर नए हैं या जिन बच्चों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है, सब्सक्राइब कर ले, लाइक कर दे और अपने साथियों को शेयर कर दे। तो शुरू करते हैं आज की क्लास का पहला प्रश्न। पहले प्रश्न में आपसे पूछा है, यदि बराबर को बराबर से जोड़ा जाए तो पूर्ण बराबर होते हैं, यह कथन यूक्लिड के अनुसार है। तो इसका जो ऑप्शन नंबर डी है अभिग्रहित बिल्कुल सही होगा। आगे है, दो समांतर रेखाएँ प्रतिच्छेद करती हैं। तो प्यारे बच्चों, समांतर रेखाएँ हैं जो आपस में कभी प्रतिच्छेद नहीं करती, तो ऑप्शन नंबर डी इसका भी बिल्कुल सही होगा। इसके बाद में आगे एक समकोण त्रिभुज में सबसे लंबी भुजा होती है। तो प्यारे बच्चों, समकोण त्रिभुज के अंदर सबसे लंबी भुजा जो होती है वो कर्ण होती है, तो ऑप्शन नंबर बी इसका बिल्कुल सही हो जाएगा। प्रश्न नंबर चार है, एक न्यून कोण है। तो इसमें जो न्यून कोण है वो प्यारे बच्चों वो क्या होता है, नब्बे डिग्री से कम, तो बी ऑप्शन इसका बिल्कुल सही होगा। प्रश्न नंबर पाँच जो है, वृत्त के केंद्र से वृत्त के किसी बिंदु तक खींची गई रेखा कहलाती है। तो प्यारे बच्चों, केंद्र से परिधि तक की जो रेखा होती है उसे क्या कहते हैं, त्रिज्या। तो इसमें आएगा त्रिज्या खालिस्तान के अंदर। प्रश्न नंबर छः में है, त्रिभुज के तीनों कोणों का योग होता है, तो आप सभी को पता है कितना होता है, एक सौ अस्सी डिग्री। आगे है, यूक्लिड की अवधारणाओं की संख्या है, तो प्यारे बच्चों ये पाँच होती हैं। आगे है, जब दो किरणें एक ही अं-, एक ही अंतिम बिंदु से निकलती है तो कोण बना बनता है। इसके बाद में प्रश्न नंबर नौ, दो भिन्न बिंदुओं से होकर जाने वाली असंख्य रेखाएँ हैं, तो प्यारे बच्चों असंख्य रेखाएँ नहीं हो सकती, एक बिंदु से असंख्य रेखाएँ होती है, दो बिंदुओं से तो सिर्फ एक ही रेखा खींच सकते हैं, तो ये असत्य हो गया। इसके बाद में प्रश्न नंबर दस है, समान भुजाओं वाले दो वर्ग सर्वांगसम होते हैं, तो ये बिल्कुल सही है, सत्य बात है। इसके बाद में है आगे, निम्नलिखित अभिकथन और कारण पढ़कर नीचे दिए गए विकल्पों में से एक चुने। अभिकथन है, समांतर रेखाएँ वे रेखाएँ होती है जो कभी एक दूसरे को नहीं काटती। कारण है, समांतर रेखाएँ दो या दो से अधिक रेखाएँ हो सकती हैं। अभिकथन और कारण दोनों सही हैं और कारण दावे की यही सही व्याख्या है, तो इसमें दूसरा सही होगा। अभिकथन और कारण दोनों सही हैं, लेकिन कारण दावे की व्याख्या नहीं है। ठीक है, तो यहाँ पर दी गई आकृति में y का मान आपको ज्ञात करना है। तो प्यारे बच्चों, एक सरल रेखा है और सरल रेखा पर तीन कोण दे रखे हैं और तीनों का जोड़ एक सौ अस्सी होगा, तो y का मान निकाल लेंगे, अठारह हो जाएगा। तो y से हम कर लेंगे, y अठारह डिग्री आ जाएगा, तो तीन वाई जो अठारह तीन चौवन हो जाएगा, वो एक सौ आठ हो जाएगा। तो इस तरीके से हम तीनों कोण ज्ञात कर सकते हैं। तो हमें तो सिर्फ इसमें y का मान ही निकालना था, तो अठारह डिग्री आ गया। आगे है त्रिभुज ए बी सी में ए बी बराबर बी सी एवं कोण बी बराबर पचास डिग्री हो तो ज्ञात कीजिए। तो प्यारे बच्चों, कोण सी है वो भी पचास होगा, क्योंकि समान भुजाओं के सम्मुख कोण भी समान होते हैं। इसके बाद में प्रश्न नंबर चौदह में निम्नलिखित पदों की परिभाषाएं दीजिए। समांतर रेखाएं, तो इसका ऊपर उत्तर लिखा हो अभी तक, वे रेखाएँ जो कभी भी एक दूसरे को नहीं काटती। रेखाखंड क्या होता है, जिसके दो अंतःबिंदु हो, रेखाखंड कहलाता है। इसके बाद में है एक त्रिभुज के कोणों का अनुपात चार अनुपात पाँच अनुपात छः है तो कोण ज्ञात कीजिए। तो प्यारे बच्चों, हम कोणों को मान लेते हैं अनुपात के हिसाब से, चार एक्स प्लस पाँच एक्स प्लस छः एक्स, तीनों कोणों का जोड़ त्रिभुज के एक सौ अस्सी होता है। तो चार और पाँच और छः पंद्रह एक्स बराबर एक सौ अस्सी, एक्स बराबर एक सौ अस्सी बटा पंद्रह, तो एक्स का मान यहाँ पर बारह आ गया। तो बारह से बारह चौके अड़तालीस, बारह पंजे साठ और बहत्तर डिग्री यहाँ पर आ जाएंगे। इस प्रकार से यहाँ पर सोलहवां सवाल भी हमने हल किया हुआ है। तो इसको ये पीडीएफ थोड़ी धुंधली है तो आप है ना इसको पॉज करके अच्छे से थोड़ा सा वीडियो की क्वालिटी बढ़ा करके देख लेंगे। वीडियो लंबा ना हो इसलिए मैं आगे आपको बोल करके नहीं करवा रहा, तो आप इसको पॉज करके खुद देख लेंगे। इसके बाद में है प्रश्न नंबर सत्रह जो यहाँ पर हल किया हुआ है, इसको भी आप खुद वीडियो को पॉज करके देख लेंगे और अपने उत्तर की पुष्टि कर लेंगे कि भी आपने सही किया या नहीं किया। इसके बाद में जो है वो प्रश्न नंबर सत्रह के बाद में अठारह है, उसको भी यहाँ पर हल किया हुआ है, तो आप इसको थोड़ा सा वीडियो की क्वालिटी बढ़ा करके समझने की कोशिश करें। और इसके बाद में आगे जो है वो यहाँ पर मैंने टिक मार्क किए हुए हैं, तो आप वीडियो को पॉज करके यहाँ भी देख लेंगे कौन सा आपका सही है, आप अपना मूल्यांकन कर सकते हैं। तो प्यारे बच्चों, ये था आज के इस मैथ के पेपर का हल। उम्मीद करता हूँ कि आपको समझ में आएगा। धन्यवाद।